इंदोर जिले देपालपूर तैसील के ग्राम पंचाय शाहपुरा में जनपस CEO की साथगार्ट से सरपंच कोमलबाई चंदर सिंग पतेल सचिफ सहायक सचिफ पंचाय समन्वे उपियंत्री सरपंच पुत्र प्रतिनिदी सचिन पतेल ने शासन प्रशासन और जनप्रतिनिदियों की आँखों में धूल जोक कर कभी भाजपा तो कभी कॉंग्रिस पार्टी में दल बदल कर ग्राम पंचाय शाहपुर को ब्रश्टाचार का जिन बना दिया ग्राम पंचाय शाहपुर पर आरोफे की सरकार द्वारा चलाए गए पानी रोको अभियान के तहट जेक डैम बनाए गए थे उसमें भी जमकर ब्रश्टाचार किया गया सूत्रों का माने तो पंकच पिता कैलाश और रामकिशन पिता अमर सिंग की खेट के पास बने पुराने शटर चेक डैम के नाम पर नए चेक डैम का रुपया निकाल कर पुराने चेक डैम की मरमत कर दी गई इंदोर जिले के देपालपूर तैसील की ग्राम पंचाय शापुरा में अखाडे के नाम पर पहलवानी प्रतिभाओं का गला घोटा जा रहा है शासन प्रशासन ने जन प्रतिनिध्यों ने तो एक लाख रुपय की राशी देकर अखाडे भवन का नर्माण का उद्देश पूरा करने का प्रयास किया सरपंच पुत्र प्रतिनिध्य सचन पटेल ने अखाडे में लाल मिट्टी जगे बालू रेती पर पहलवानी कारवाई की जारी अब अगर गाओं के पहलवान बालू रेती पर कुष्टी की प्रैक्टिस करेंगे तो रेती कान नाक मुह में घुस जाती है तो प्रतिभावान पहलवान का भविश्य बरबाद हो सकता है गाओं के पुराने स्कूल भवन पर सरपंच के रिष्टिदार का कबजा ग्राम पंचाय शापूर के सरपंच कोमल बाई चंदर सिंग पटेल और प्रतिनिदी सचिन पटेल के करीबी ने गाओं के अंबे माता मंदिर के पीछे इस्थित पुरानी शास के प्राइमरी स्कूल पर कबजा कर सालों से रह रहा है सरपंच की दबंगई भाजपा और कॉंग्रिस के नेताओं का करीबी है मामला देपालपूर तहसिलदार सही जनपत सीईओ विकासखंड सिक्षा अधिकारी जला सिक्षा अधिकारी इन दोर तक पहुँच चुका है सामुदाइक शौचाले टैंकरों के हॉल बुरे ग्राम शापूर में जनप्रतिनिदियों द्वारा दिये गए तीन पानी के टैंकर पूरी तरह कीट खा चुके है इस मामले में कई बार बता दें कि इस मामले में कई बार जनपत पंचायद देपालपूर के सीईओ राजु मेरा को फोन लगाया लेकिन उन्होंने फोन रसीव नहीं किया मिली है तो मैंने इस संबंध में विकास्टम सीच्छा अधीगारी से बात की है और उनको बोला है कि अकल ही इसको जांच करेंगे और जो भी यदि इसको ताप से अभी गड़़ी है तो संबंधी दोसी के खिलाब कार देंगे जो मेडिया में छपा है पेपर के मार्द्यम से हमको पता चला है कि ग्राम पंचाय साथपुरा में जो चेक बेम है इसकूल है और जो इसके बारे में जैसे हमको पता चला हमने हमारे जन्पत पंचाय से जाट टीम गठिट कर दी है अभी टीम जो है पंचाय और जो कबर भारत वर्ष के लिए देपालपूर इंदोर से संदीप सेन की रिपॉर्ट ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पेल आइकन दबाना न भूलें क्योंकि खबर हमारे पैसला चनतंत्र का